हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शाहबाज और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपकी उन प्रॉब्लम्स को लेकर जो कि आपको प्रॉब्लम आ रही है deposit और withdraw करने में। इंडियन एक्सचेंज आप जो यूज़ कर रहे हो crypto exchange, उनमें जो आपको प्रॉब्लम आ रही है एकमात्र क्या सॉल्यूशन है वो आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। प्लस आपको अपना ओपिनियन भी देने वाला हूं कि आपको कौन सा एक्सचेंज यूज़ करना चाहिए और ये चीज़ भी बताने वाला हूँ कि मैं कौन से एक्सचेंज को यूज़ करके ट्रेडिंग करता हूँ, ये जो मैंने लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट की है किस एक्सचेंज में की हुई है। आप लोगों के ये सभी जो क्वेश्चंस के आंसर हैं वो आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ और आप लोगों को सॉल्यूशन भी बताने वाला हूँ इस वीडियो में, withdraw का भी और deposit का भी। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, इसकी बिल्कुल भी मत करना ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो, एक भी पॉइंट आपसे मिस ना हो, वरना आप गलती कर दोगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं coin D C X pro exchange की। मैं यहाँ पर सबसे पहले इंडियन एक्सचेंज कवर करने वाला हूँ। तीन एक्सचेंज है जिनको मोस्टली यूज़ किया जाता है इंडिया में, तो हम पहले इन तीनों एक्सचेंज की बात करेंगे, इसके बाद हम इंटरनेशनल एक्सचेंज की बात करेंगे कि आपके लिए बेस्ट कौन सा रहेगा। और आप यहाँ पर देख सकते हो ये coin D C X pro exchange है। मैं इसको खुद पर्सनली यूज़ करता हूँ, सबसे ज़्यादा बेस्ट एक्सचेंज लगता है मुझे इंडियन एक्सचेंज में। यहाँ पर ये मेरा पोर्टफोलियो है जिसको मैंने हाइड किया हुआ है और ये कुछ कॉइन्स हैं जो मैंने बाय किए हुए हैं, ये भी मैंने हाइड कर दिए यहाँ पर। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर दो ऑप्शन है, deposit और withdraw के। सिंपली आपको deposit पे क्लिक करना है, यहाँ से INR सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सेफली और बहुत ही ज़्यादा आराम से अपने पैसों को deposit कर पाओगे। बट कुछ लोगों को इसमें प्रॉब्लम आ रही थी कि वो Amount deposit नहीं कर पा रहे थे, वो इसलिए deposit नहीं कर पा रहे थे। तो पहले जो इनकी मिनिमम अमाउंट थी, मतलब कि आप मिनिमम deposit कर सकते थे थ्री थाउजेंड रुपीज़, मतलब कि तीन हज़ार रुपये। बट अब इन्होंने यहाँ पर इसको चेंज कर दिया, आप यहाँ पर साढ़े सात सौ रुपये मिनिमम deposit कर सकते हो, इससे कम नहीं होंगे। कंटिन्यू टू पे पे क्लिक करना है आपको। यहाँ पर आपका देखिए बैंक अकाउंट जो भी रहेगा, आपने जो भी इसमें अटैच किया होगा वो आ जाएगा, जैसा कि मेरा आ रहा है ऊपर। इसके बाद यहाँ पर आपको सिंपली नीचे कंटिन्यू पे ओके करना है। एन एफ टी और आर टी जी एस दोनों के थ्रू आप यहाँ पर अपने अमाउंट को deposit कर सकते हो, वो भी एकदम बिल्कुल फ्री में, कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। ठीक है, ये तो हो गई deposit की बात। अब आती है withdraw की। सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है वो आ रही है withdraw को लेकर। आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है, यहाँ से INR सेलेक्ट करना है और आपको अपनी अमाउंट, पहले यहाँ पर जो मिनिमम विड्रॉल अमाउंट थी वो थी वन थाउजेंड रुपीज़, यानी कि एक हज़ार रुपये। बट अब इन्होंने इसको भी चेंज कर दिया, यहाँ पर कर दिया हंड्रेड, मतलब कि अब आप सौ रुपये भी अब आप यहाँ पर withdraw कर सकते हो आसानी के साथ। तो आपको यहाँ पर अमाउंट डालनी है, वेरीफाई पे क्लिक करना है। देखिए मेरे पास अभी अमाउंट नहीं है, मतलब कि अमाउंट है बट वैसे नहीं है, वॉलेट में नहीं है, क्योंकि मैंने करेंसी जो है वो बाय करके रखी है। तो मैं यहाँ पर डिसमिस पे ओके कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप यहाँ पर सिंपली deposit भी कर सकते हो और withdraw भी कर सकते हो coin D C X pro exchange में।
इसके बाद हम बात करते हैं CoinSwitch एक्सचेंज की। सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आती है मोस्टली इसी एक्सचेंज में आती है। मैंने CoinSwitch एप्लीकेशन जो है वो ओपन कर लिया, आप यहाँ पर देख सकते हो deposit और withdraw, यहाँ पर भी दोनों ऑप्शन है। यहाँ पर आपको सिंपली deposit पे क्लिक करना है। इसमें आप किस तरीके से deposit कर पाओगे, इन्होंने जो है यूपीआई अभी बंद करके रखी। आप यहाँ पर मिनिमम हंड्रेड रुपीज़ भी deposit कर सकते हो। मैं यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये करके दिखा रहा हूँ। देखो यहाँ पर यूपीआई डिसेबल कर दिया। अभी आप ये मान के चलो कि अभी आने वाले कुछ टाइम तक यूपीआई बिल्कुल भी इनेबल नहीं होने वाला है। जिस तरीके से यहाँ पर सिचुएशन बनी थी जब से कॉइनबेस ने अनाउंसमेंट की थी यूपीआई को लेकर, तब से यहाँ पर यूपीआई जो है वो डिसेबल हो चुकी है ऑलमोस्ट सभी एक्सचेंज से, deposit के लिए भी और withdraw के लिए भी। तो आप यहाँ पर deposit कर सकते हो एनईएफटी के थ्रू, आरटीजीएस के थ्रू और आईएमपीएस के थ्रू। इसमें आपको कैसे deposit करना है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। तीन तरीके से आप यहाँ पर पैसे deposit कर सकते हो, एनईएफटी, आरटीजीएस और आईएमपीएस के थ्रू। इन तीन ऑप्शन के थ्रू आप deposit कर सकते हो और आप तीन एप्लीकेशन का यूज़ भी कर सकते हो deposit के लिए। पहला गूगल पे, सेकंड फ़ोन पे और तीसरी वो एप्लीकेशन जिस बैंक में आपका अकाउंट है उस एप्लीकेशन का यूज़ करके भी आप यहाँ पर deposit कर सकते हो। आपको यहाँ पर deposit कैसे करना, देखो यहाँ पर मैं सिंपली आपको फ़ोन पे पे मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। देखो ये मैंने अपना फ़ोन पे अकाउंट यहाँ पर ओपन किया। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है जहाँ पर लिखा है टू बैंक या यूपीआई आईडी, सिंपली इस पर क्लिक करना है। एड रिसिप्ट बैंक अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है। आईडीबीआई बैंक इनको सपोर्ट कर रहा है वो यहाँ पर लिख देना आईडीबीआई आ गया। इसके बाद यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर डालना है, सेम वही चीज़ यहाँ से कॉपी कर लेनी है, ठीक है। आईएफएससी कोड की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप फ़ोन पे से कर रहे हो। तो यहाँ पर लिखा हुआ भी है आईएफएससी नॉट रिक्वायरमेंट. सिर्फ आपको सिंपल यहाँ पर अकाउंट नंबर डालना है दो बार। इसके बाद आपको यहाँ पर अकाउंट होल्डर नेम में आपको अपना नाम डाल देना है, ठीक है। इसके बाद निक नेम में भी आपको अपना ही नाम डालना है। फिर कंफर्म पे क्लिक करना है, यूपीआई पिन डाल के आपको सिंपली ट्रांजेक्शन को जो है कंप्लीट कर देना है। ये तो हो गई deposit की बात CoinSwitch में। अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं विड्रॉल की। तो विड्रॉल के लिए भी आपको देखो यहाँ पर सिंपली आना है, withdraw पे क्लिक करना है। आप यहाँ पर मिनिमम सौ रुपये भी withdraw कर सकते हो, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर दो हज़ार रुपये करके दिखा रहा हूँ आपको, क्योंकि मेरे अकाउंट में बैलेंस नहीं है इसलिए मैं यहाँ पर आपको सिर्फ बता रहा हूँ। मैं जैसे withdraw पे क्लिक करूँगा देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है कि मेरे पास बैलेंस नहीं है। आपके पास होगा तो सिंपली इसी ऑप्शन के थ्रू आपके बैंक में पैसे withdraw हो जाएंगे। ये हो गया CoinSwitch का एग्जाम्पल। अब हम चलते हैं तीसरे एक्सचेंज की तरफ जो कि है wazirx एक्सचेंज, जिसको मोस्टली इंडिया में यूज़ किया जाता है। तो मैं यहाँ पर wazirx एक्सचेंज जो है उसको भी ओपन कर लेता हूँ। ये रहा, देखो मैंने यहाँ से अपनी सारी अमाउंट जो है ट्रांसफ़र कर दी है Binance एक्सचेंज पे, मतलब कि जितनी भी मेरे पास क्रिप्टो करेंसीज थी आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। मैंने यहाँ पर एक भी ऑर्डर लगा कर नहीं रखा है, हिस्ट्री आप चेक कर सकते हो, सब कुछ मैं यहाँ से ट्रांसफ़र कर चुका हूँ, क्योंकि ये एक्सचेंज बिल्कुल ख़राब हो चुका है। इंडियन एक्सचेंज में सबसे ज़्यादा बेस्ट ये था और सबसे ज़्यादा इस टाइम ख़राब भी यही हो चुका है। देखो यहाँ पर लिखा है कन्वर्ट INR into USDT, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है अगर आप इसको यूज़ कर रहे हो। मैं तो रिकमेंडेड यही करूँगा कि आप इसको यूज़ ना करो। इसके बदले आपको कौन सा एक्सचेंज यूज़ करना चाहिए वो भी आपको बताने वाला हूँ। देखो यहाँ पर आ जाएगा कि हाँ आप इतने रुपए में एक यूएसडीटी बाय कर सकते हो इक्यासी रुपये तीस पैसे में।
आप यहाँ पर फर्स्ट टाइम अगर यहाँ पर deposit कर रहे हो P2P के थ्रू तो आप यहाँ पर सोलह डॉलर कर सकते हो। सेकेंड टाइम में आप यहाँ पर फिफ्टी डॉलर और थर्ड टाइम में फिफ्टी प्लस, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर deposit कर सकते हो। जैसे मैं सिक्सटीन यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया, नीचे अमाउंट आ गई तेरह सौ रुपये, तेरह सौ रुपये अस्सी पैसे यहाँ पर हमारे कटेंगे, ठीक है। बाय पे आपको क्लिक करना है। ये ये जो ऑर्डर है P2P का आप यहाँ पर जो लगाओगे काफ़ी ज़्यादा देर में यहाँ पर आपको यूएसडीटी बाय होंगे, बहुत ही ज़्यादा स्लो है इनका P2P। तो आप यहाँ पर देखोगे तो ना इस कम से कम आपको पाँच से लेकर पंद्रह मिनट तक यहाँ पर लग सकती है, या फिर इससे ज़्यादा भी मैंने ट्राई किया हुआ है, बहुत सी बार इसमें तीस मिनट तक भी लग जाती है एक ऑर्डर सक्सेसफुल होने में। तो मैं तो आपको यही रिकमेंडेड करूँगा कि अगर आप wazirx एक्सचेंज यूज़ कर रहे हो उसको यूज़ मत करो, उसको छोड़ दो। मैं यहाँ पर इसको कैंसिल कर देता हूँ, इसको छोड़ दो, इससे ज़्यादा बेटर ऑप्शन है मार्केट में। आपकी जो भी अमाउंट यहाँ पर है, जो भी Coin आपके हैं, आप उनको ट्रांसफ़र कर लो Binance एक्सचेंज पे। अगर आप Binance यूज़ करते हो तो, नहीं करते हो तो Binance पे अकाउंट बना लो, यूज़ करो उसको। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी सभी एक्सचेंज की, Binance की, coin D C X pro exchange की, सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Binance एक्सचेंज पे अकाउंट बनाओ और यहाँ से अपनी सारी अमाउंट, सारी क्रिप्टो करेंसी जो है वो ट्रांसफ़र कर दो wazirx एक्सचेंज पे, वो भी बिल्कुल ज़ीरो चार्जेस में, कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा आपका। तो सिर्फ और सिर्फ आप P2P का यूज़ करके इसमें पैसे deposit कर सकते हो और इसी के थ्रू आप withdraw भी कर सकते हो। बट मैंने आपको बताया कि टाइमिंग बहुत ज़्यादा लग जाती है। तो wazirx सबसे ज़्यादा बेकार एक्सचेंज है इंडियन एक्सचेंज में। सबसे ज़्यादा बेस्ट एक्सचेंज की बात की जाए तो वो है coin D C X pro exchange, जिसको मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ। अगर आप भी इंडियन एक्सचेंज यूज़ करना चाहते हो तो आप coin D C X pro exchange use कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये जो coin D C X pro application है, इसका पहले इंटरफेस जो था वो अलग था, बट अभी इन्होंने यहाँ पर इसको अपडेट किया है, अपग्रेड किया है। इसका इंटरफेस जो है वो भी यहाँ पर चेंज हो चुका है पूरा का पूरा। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाई थी कि आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हो, बट मैं यहाँ पर फिर से वीडियोस लेकर आने वाला हूँ सभी एक्सचेंज के लिए कि आप किस एक्सचेंज को किस तरीके से यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ऑलमोस्ट काफ़ी एक्सचेंज ऐसे हैं जिन्होंने अपना इंटरफेस चेंज कर दिया है, जैसे कि आप यहाँ पर इसी को देख सकते हो। तो मैं जल्दी वीडियो लेकर आने वाला हूँ, next video coin D C X pro exchange की होगी कि आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हो। तो अब हम बात कर लेते हैं Binance एक्सचेंज की। देखो आप जो wazirx एक्सचेंज यूज़ कर रहे हो उनके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है Binance यूज़ करो। इसमें भी P2P का ऑप्शन है और सबसे ज़्यादा फास्ट यहाँ पर वर्क करता है P2P। इतना ज़्यादा फास्ट किसी भी एक्सचेंज पे वर्क नहीं करता है P2P जितना फास्ट वर्क करता है Binance एक्सचेंज पे, क्योंकि इंटरनेशनल के मामले में नंबर वन एक्सचेंज है। आप यहाँ पर बाय सेल आराम से कर सकते हो और यहाँ पर एक मिनट भी नहीं लगती बाय सेल होने में, मतलब कि आप अपनी अमाउंट यहाँ पर deposit कर सकते हो, एक मिनट के अंदर अंदर हो जाएगा। आप अपनी अमाउंट यहाँ से withdraw कर सकते हो, एक मिनट के अंदर अंदर हो जाएगा, ज़्यादा टाइम यहाँ पर नहीं लगता है। सिंपली आपको बाय पे क्लिक करना है, आपको यहाँ पर INR के पेयर में लिखना है कि आपको यहाँ पर कितनी अमाउंट यहाँ पर deposit करनी है, इस तरीके से आपको यहाँ पर लिखना है, बाय विद ज़ीरो फीस पे क्लिक करना है। आपके यहाँ पर फीस जो है, चार्जेस जो है वो बिल्कुल भी नहीं लगते हैं। जो लगते हैं वो इन लोगों के लगते हैं जिनसे आप यूएसडीटी बाय करोगे P2P के थ्रू। तो अगर आप P2P का यूज़ करना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा बेस्ट एक्सचेंज है Binance एक्सचेंज, आप इसको यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर मैं बात करूँ कि मैं पर्सनली कौन सा एक्सचेंज यूज़ करता हूँ, तो मैं दो एक्सचेंज मोस्टली यूज़ करता हूँ। इंडियन एक्सचेंज में coin D C X pro exchange मेरा फेवरेट है, इंटरनेशनल एक्सचेंज में Binance एक्सचेंज मेरा फेवरेट है। ये दोनों एक्सचेंज मेरे फेवरेट हैं और मैं मोस्टली इन्हीं को यूज़ करता हूँ। और जो मैंने लॉन्ग टर्म के लिए होल्डिंग रखी हुई है वो मैंने रखी हुई है Binance एक्सचेंज में, क्योंकि मुझे पता है इन फ्यूचर यही एक्सचेंज सबसे ज़्यादा सेफ रहेगा। तो आप भी लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हो Binance एक्सचेंज पे। एक बहुत जल्दी ट्यूटोरियल आने वाला है Binance एक्सचेंज के ऊपर भी कि आप यहाँ पर P2P के थ्रू deposit कैसे कर सकते हो, withdraw कैसे कर सकते हो, किसी भी एक्सचेंज से आप यहाँ पर अपनी क्रिप्टो को कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो, अपनी INR अमाउंट को किस तरीके से आप यहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हो एक एक्सचेंज से Binance एक्सचेंज पे। ये सारी के सारी उस वीडियो में बातें मैं जो है कवर करने वाला हूँ डिटेल में। और Binance एक्सचेंज को किस तरीके से यूज़ करना है, क्योंकि जो हमारे इंडियन यूज़र हैं उनमें से 95% ऐसे लोग हैं जो Binance को यूज़ करना ही नहीं जानते, जबकि ये सेफ भी है, सिक्योर भी और बहुत ही ज़्यादा ईजी भी है। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली सिस्टम लगता है इसका और इसीलिए मैं इसको यूज़ करता हूँ। तो बहुत जल्दी एक ट्यूटोरियल आने वाला है डिटेल में कि आप इस एक्सचेंज को किस तरीके से यूज़ कर सकते हो, किस तरीके से बाय सेल कर सकते हो, किस तरीके से ऑर्डर लगा सकते हो और आप यहाँ पर फ्यूचर ट्रेड भी कर सकते हो। इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, लिंक ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगी। तो अगर यहाँ पर बात किया कि आपको कौन सा एक्सचेंज यूज़ करना चाहिए, मेरा ओपिनियन आप लोगों के लिए कौन से एक्सचेंज के लिए रहेगा, तो मैं यही बोलूँगा कि अगर आप अभी भी इंडियन एक्सचेंज यूज़ करना चाहते हो तो आप यूज़ करो coin D C X pro exchange. But अगर आप एडवांस लेवल का एक्सचेंज यूज़ करना चाहते हो तो फिर आप यूज़ कर सकते हो Binance एक्सचेंज को, क्योंकि मैं भी इसी एक्सचेंज को यूज़ करता हूँ सबसे ज़्यादा। सो गाइज, यही थी सारी की सारी अपडेट इन एक्सचेंज से रिलेटेड कि किस में क्या प्रॉब्लम आ रही है। मैंने सभी का आपको दिखाया। WazirX ने यहाँ पर सब कुछ बंद कर दिया है, मतलब कि बैंक के थ्रू भी और यूपीआई भी सब कुछ डिसेबल है, सिर्फ P2P का भी यूज़ कर सकते हो। Coin switch है, उसने यूपीआई बंद कर दी है, बट NEFT, RTGS और IMPS उसके थ्रू आप deposit भी कर सकते हो और withdraw भी कर सकते हो। Coin D C X pro exchange, उसमें आप आसानी के साथ अपने बैंक अकाउंट से deposit भी कर सकते हो, withdraw भी कर सकते हो, कोई भी इशू आपको नहीं होगा। अगर आप P2P का यूज़ करना चाहते हो तो फिर आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा Binance एक्सचेंज। तो एकमात्र यही सॉल्यूशन है कि आप Binance एक्सचेंज को यूज़ करो या फिर coin D C X pro exchange को। बाकी आप लोगों को और कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है अगर आप इन दोनों एक्सचेंज को यूज़ करते हो तो। I hope कि आपको हमारी वीडियो थोड़ी बहुत भी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और मैंने समझाने का तरीका भी आप लोगों को अच्छा लगा होगा। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना और साथ ही साथ Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।